एलोवेरा को इस तरह से लगा लो, बाल इतने लंबे, घने, सिल्की और शाइनी हो जाएंगे। दोस्तों वर्ल्ड की सबसे बेस्ट रेमेडी आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। दोस्तों केवल दो चीज़ों की सहायता से आज इस दवा को बनाने वाले हैं। बालों की देखभाल के लिए आज एक ऐसी दवा बनाने सिखा रही हूँ दोस्तों, जो कि पूरी तरीके से नेचुरल है। केवल दो चीज़ें लगने वाली है दोस्तों, इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है और हमारी बालों के लिए, बालों की सारी समस्याओं को ये दूर करेंगे। बालों का गिरना रुकेगा, बाल लंबे, घने और मजबूत होंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करना तो बनता ही है और अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों यहाँ पे हमने लिया हुआ है फ्रेश एलोवेरा की पत्ती। आप जब भी अपनी हेयर के लिए कुछ करें या फिर स्किन के लिए कुछ करें तो हमेशा ट्राई करें कि आप नेचुरल चीज़ें का इस्तेमाल करें। अगर आपके पास नहीं हो पा रहा है, आप ऐसी जगह से रह रहे हैं जहां आपको नेचुरल चीज़ें नहीं मिल पा रहा है, तो वहां पे आप बाज़ार वाली चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। बट आप हंड्रेड परसेंट ट्राई करें कि आप हमेशा नेचुरल चीज़ें यूज़ करें, क्योंकि आज के ज़माने में जो चीज़ें होते हैं ये सारे के सारे बेकार चीज़ें होते हैं। हम मार्केट में बहुत सारी चीज़ें ले आते हैं अपने घर पे, बहुत बहुत महंगे चीज़ें भी ले आते हैं, बट उसका रिज़ल्ट उतना अच्छा नहीं होता और अगर अच्छा होता भी है तो वो कुछ ही दिन के लिए टिकता है, उससे ज़्यादा नहीं टिकता। तो दोस्तों हमें यहाँ पे लेनी है एलोवेरा की पत्ती को और एलोवेरा की पत्ती को दोनों किनारे जो होते हैं, कांटे होते हैं, उसको काट लेनी है और बीच में से इसे कट कर लेनी है। दोस्तों ध्यान रहे कि इसकी जो पल्प है, उसके जो छिलके हैं, इसको नहीं निकालनी है। छिलके के साथ ही आपको इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेनी है। एलोवेरा हमारी बालों के ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। एलोवेरा के अंदर जो जेल होता है दोस्तों, वह हमारी बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल, बालों को नरिश करता है, बालों की ग्रोथ होती है, बा-, बालों की कालेपन को बढ़ाने में मदद करता है। तो दोस्तों आप देख ही रहे हैं, मैंने यहाँ पे एक एलोवेरा की लीफ लिया हुआ है और उसको मैंने अच्छी तरीके से धो लिया और उसके बाद मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे काट लिया है। तो आपको बिल्कुल उसी तरह ही करनी है और एलोवेरा के ऊपर के जो छिलके होते हैं उसको आपको नहीं हटानी है, नहीं निकालनी है। दोस्तों दूसरी चीज़ हम यहाँ पे इस, इस्तेमाल करने वाले हैं जो कि है कॉफ़ी का पाउडर। आप यहाँ पे चाय की पत्ती का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट कॉफ़ी का पाउडर क्या करता है ना, हमारी स्कैल्प को स्ट्रॉन्ग बनाता है, जिससे हमारे बाल टूटने से रुकते हैं। उसके साथ साथ ये हमारी बालों में एक एक्स्ट्रा शाइन ऐड करता है। जो बाल हमारे फेड हो गए होते हैं, जो बेकार सी लगने लगते हैं, उनमें कलर डालता है कॉफ़ी का पाउडर। तो आपको क्या करनी है, एक चम्मच जितनी कॉफ़ी का पाउडर एलोवेरा के ऊपर डाल लेनी है, जो कि आप वीडियो में देख ही रहे हैं, बिल्कुल उसी तरह आपको डालनी है। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और ना चाहें तो ना भी ऐड करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एक ब्लेंडर में डाल देंगे, जैसे कि वीडियो में आप देख ही रहे हैं। और मैं यहाँ पे थोड़ी सी पानी का इस्तेमाल करूंगी। आप चाहें तो यहाँ पे चाय पत्ती की पानी जो आती है उसी का इस्तेमाल करते कर सकते हैं। राइस वाटर जो होते हैं उसकी पानी को आप इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे।
तो अब हम क्या करेंगे, इसे ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड हो जाने के बाद इसका जो कलर है कुछ इस तरीके का आएगा, जैसे ही वीडियो में आप देख ही सकते हैं, थोड़ी सी डार्क कलर में ये आता है। अब हम क्या करेंगे, एक बाउल में इसे निकाल लेंगे। दोस्तों ये जो जूस हमने बनाया हुआ है ये हमारी हेयर को, हेयर की जो ग्रोथ होती है उसको 10 गुना ज़्यादा ये बढ़ा देगा। एक बार ट्राई करके देखिए दोस्तों, सिर्फ मेरे कहने पे मत जाइए। नेचुरल चीज़ें हमेशा नेचुरल होते हैं और ऊपर से एलोवेरा की अगर बात किया जाए तो एलोवेरा ना सिर्फ हमारे बालों के लिए बल्कि हमारी स्किन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। हम अक्सर हमारी जो स्किन केयर में एलोवेरा को ऐड करते ही हैं। बहुत लोग क्या करते हैं, बाजार वाली एलोवेरा का इस्तेमाल करते हैं। बहुत लोग होते हैं जो ओनली फ्रेश चीज़ें यूज़ करना पसंद करते हैं। मेरी मानिए तो फ्रेश चीज़ें यूज़ करिए, बाजार वाली चीज़ें अगर आपके पास नेचुरल चीज़ों की अवेलेबल नहीं हो पा रही है, आपको बहुत दिक्कत होती है नेचुरल चीज़ें यूज़ करने की, तो आप उसी जगह में बाजार वाली चीज़ें का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बन के बिल्कुल रेडी है, बस दो चीज़ से हमने बनाया हुआ है। जैसे कि मैंने पहले वीडियो में कहा ही है कि हम दो ही चीज़ों से इसे बनाने वाले हैं और ये सब वर्ल्ड की जो है सबसे बेस्ट रेमेडी है, क्योंकि यहाँ पे इंग्रेडिएंट भी कम है और बाकी रिजल्ट जो है वो 100% देने वाला है। तो आपको क्या करनी है, इसे अपने स्कैल्प में अच्छी तरीके से मसाज करते हुए लगानी है इस जूस को। जब तक आप अच्छी तरीके से मसाज नहीं करेंगे तो ये अंदर नहीं जाएगा और अंदर नहीं जाएगा तो अंदर से हमारी जड़ें कैसे स्ट्रांग होंगे और हमारे बाल अंदर से कैसे स्ट्रांग बन पाएंगे। दोस्तों मसाज करने से क्या होता है, हमारे ब्लड सर्कुलेशन जो होता है वो अच्छी तरीके से होता है और वो बढ़ने लगता है। और जहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने लगे उसी जगह में ग्रोथ होना तो होना ही है। तो आपको अच्छी तरीके से इसे मसाज करते हुए करते हुए लगानी है। हेयर की एंड को बिल्कुल भी मत भूलिएगा, नहीं तो ऊपर से सारा कुछ अच्छा रहेगा और हेयर की जो एंड होते हैं स्प्लिट एंड वगैरह हो, हो जाते हैं वहाँ पे और झाड़ू जैसे लगने लगते हैं, तो आपको एंड में भी लगा लेनी है। और अगर आपके पास शावर कैप वगैरह है तो इसे लगाकर आपको एक घंटे के लिए रख लेनी है। एक घंटे बाद आप अपने नॉर्मल जो माइल्ड शैम्पू होती है, दोस्तों हमेशा ट्राई करें कोई सा माइल्ड शैम्पू यूज़ करने की, ऐसे हार्मफुल वाला केमिकल वाला शैम्पू यूज़ ना करें, उससे भी बहुत लोगों की बाल टूटने की समस्या होती है। तो दोस्तों आप क्या करें, माइल्ड शैम्पू से अपना हेयर वॉश कर लें और इस रेमेडी को आप हफ्ते में 2 से 3 बार यूज़ कर सकते हैं। एक बार करके देखिए, बस एक ही हफ्ते में आपको रिजल्ट जो है वो दिखने लगेगा। आपकी बाल पहले से ज़्यादा कम टूटेंगे और काला घना मजबूत होंगे।